Hello friends, welcome to my YouTube channel R K Gurukul academy और मैं राकेश कुमार। मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। चलिए आज के टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। आज का टॉपिक है किसी भी बैटरी बैंक को आसानी से चेक करने के लिए कौन सा तरीका अपनाएं। जैसे कि बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में, टावर में, सोलर प्लांट में वहाँ बहुत सारी बैटरी लगी हुई होती है, लेकिन सारी बैटरी कॉमन में रहती है, सब बैटरी पैरेलल पैरेलल में रहती है। जब भी किसी बैटरी में कोई ख़राबी होती है तो हमको पूरी लाइन को ऑफ करना पड़ता है, बैटरी की पूरी लाइन को डिस्कनेक्ट करना पड़ता है। तो क्या करें क्या करें कि उसमें किसी भी पूरी बैटरी को डिस्कनेक्ट ना करना पड़े और जिस बैटरी में जो प्रॉब्लम है उसको चेक करें। और रूटीन है कि वहाँ से ऑफ करके उसको डेली चेक करें कि बैटरी हीट हो रही है, नहीं हीट हो रही है, थर्मोस्टेट काम कर रहा है, नहीं काम कर रहा है, एम सी सी बी ट्रिप हो रहा है या नहीं ट्रिप हो रहा है। ये सारी चीज़ें अगर सब पैरेलल में रहेंगी और उसको ऑफ करेंगे तो पूरा ऑफ हो जाएगा, तो वो नहीं हो पाएगा। तो चलिए पहले सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ डायग्राम की मदद से कि इसको किस तरह से बनाया जाता है। इसको किस तरह से बनाया जाता है, इससे क्या-क्या फ़ायदे हैं और कभी भी बैटरी रूम में आग लगने से हम बाकी बैटरी को कैसे बचा सकते हैं, या फिर हमें आग लगने से पहले कैसे पता चलेगा कि वो रूम हीट हो गया है, वो बैटरी एरिया हीट हो गई है। ये सारी चीज़ें कैसे पता चलेगा? ये ये सारी चीज़ें हमें सिर्फ दो चीज़ से पता चल सकता है। या तो हम वहाँ पे थर्मोस्टेट लगा दें जो कि वो टेम्परेचर को सेंस करता है, या तो हम वहाँ पे टेम्परेचर कंट्रोलर लगा दें। अगर हम वहाँ पे टेम्परेचर कंट्रोलर लगाएंगे तो वो परफेक्ट बताता रहेगा कि अभी यहाँ पे इतना टेम्परेचर हो गया है बैटरी के इस एरिया में।
और अगर और अगर हम थर्मोस्टेट लगाएंगे, थर्मोस्टेट भी जितने पे हम सेट करके रखेंगे उतना टेम्परेचर होते ही वो जो है अपने कॉन्टेक्ट को चेंज कर देता है। अगर एन ओ है तो एन सी हो जाएगा, तो अगर एन ओ ऑन होगा तो वो कमांड दे देता है। ठीक है, तो चलिए इसको समझते हैं। इससे फ़ायदा ये है कि बैटरी को फटने से पहले अगर रूम गर्म हो रहा है, बैटरी का रूम गर्म हो रहा है, तो हमें पता चल जाएगा कि कुछ न कुछ प्रॉब्लम है। ठीक है, इसको देखते हैं। सबसे पहले करते हैं बैटरी का कनेक्शन। सबसे पहले करते हैं बैटरी का कनेक्शन। मान लीजिए ये मेरे पास छः बैटरी है एक रूम में, मेरे पास छः बैटरी है एक रूम में, और room number one, room number two, room number three, मेरे पास तीन रूम, मेरे पास तीन रूम है, तीनों रूम में छः बैटरी है। मान के चलिए कि तीनों रूम में छः बैटरी है। और जब छः बैटरी है और वो बैटरी डेढ़ सौ एच की है, डेढ़ सौ एच बारह वोल्ट की है, तो हमें करना ये है कि जो मेरे पास यू पी एस है वो यू पी एस है बहत्तर वोल्ट का, वो यू पी एस है जो बैटरी का है वो यू पी एस बहत्तर वोल्ट का है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक बैटरी बारह वोल्ट की है तो बारह गुणे छः कितना हो गया, बहत्तर। तो हमें सबसे पहले इसको करते हैं सीरीज में। सबसे पहले मैं इसका पॉइंट बनाता हूँ माइनस वाला, उसमें भी बन गया और इसमें भी बना देता हूँ फटाफट ताकि ज़्यादा टाइम ना लगे। सारे माइनस वाला पॉइंट मैंने बना दिया, अब बनाता हूँ प्लस वाला पॉइंट फटाफट। ठीक है, प्लस वाला सारा पॉइंट हो गया और माइनस वाला सारा पॉइंट हो गया। अब इसको ध्यान से देखिए, ये प्लस है जो रेड कलर का है, जितना भी है रेड कलर का बैटरी में टर्मिनल वो प्लस है, और ये आपका ये एक माइनस है, जो ब्लू कलर का टर्मिनल है वो माइनस है। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, इन सिक्स बैटरीज को सीरीज में करना है, इन सिक्स बैटरीज को सीरीज में करना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले ये ब्रेकर है, ठीक है, ये मेरा एक ब्रेकर लगा हुआ है M C C B, battery की लाइन को इमरजेंसी के लिए ऑफ करने के लिए, इमरजेंसी में ऑफ करने के लिए ये मैंने ब्रेकर लगा रखा। Breaker number one, breaker number two, breaker number three, अलग अलग बैंक का अलग अलग ब्रेकर, ठीक है। अब फटाफट करता हूँ इसको मैं सीरीज में। देखिए माइनस से उठाया प्लस में, फिर माइनस से प्लस में, फिर माइनस से माइनस से प्लस में, फिर माइनस से प्लस, फिर माइनस से प्लस, आ गया। जब भी बैटरी सीरीज में होती है, डीसी लाइन में कोई भी चीज़ हो, जब भी सीरीज में होता है तो वो किसी भी चीज़ का एक, उसका एक सिरा प्लस वाला और किसी और चीज़ का एक सिरा माइनस वाला, दोनों आपस में जॉइंट होके तो वो सीरीज होती है। तो सेम टू सेम ऐसे ही बैटरी में है। जो यहाँ प्लस वाला था, प्लस वाला मैंने दे दिया सीधा ब्रेकर पे, और ये माइनस वाला उठा के दूसरे प्लस पे, फिर माइनस, फिर दूसरे प्लस, ऐसे करके अब यहाँ निकल गया माइनस वाला पॉइंट। अब इस माइनस वाले पॉइंट को हमें इस माइनस वाले पॉइंट को हमें कहाँ ले जाना है, हमें ले जाना है इसके ब्रेकर में ऑफ करने के लिए। ये डबल पोल का ब्रेकर हो सकता है या फोर पोल का ब्रेकर हो सकता है, वो अपने ऊपर है, ठीक है। ये हो गया। अब जो ये लाइन है यहाँ से निकला क्या, इनपुट है, ये आउटपुट हो गया, ये इनपुट हो गया। तो इनपुट में आपका यहाँ पे यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस हो जाएगा। और यहाँ मैं बना देता हूँ माइनस, यहाँ मैं बना देता हूँ प्लस, ठीक है। अब ये वाला ध्यान से देखिए आप, ये माइनस हो गया और इसका माइनस यहाँ बना देता हूँ, ये माइनस हो गया, ये माइनस हो गया। चाहे तो हम सारे वायर ले जाके सीधा यू पी एस में जोड़ सकते हैं, और चाहे तो सा, सारे वायर को हम एक ब्रेकर से दूसरे ब्रेकर में कर सकते हैं। वैसे सारा पूरे वायर हम यू पी एस में ले जाके जोड़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। ये हो गया। अब प्लस वाला जोड़ते हैं फटाफट। प्लस वाला भी आपका ऐसे ही रहेगा।
ये हो गया प्लस वाला वायर, ये हो गया प्लस वाला वायर, ये हो गया प्लस वाला वायर और ये हो गया माइनस वाला वायर। मैंने सारे पूरे ब्रेकर में जोड़ दिया, ठीक है, मैंने पूरे ब्रेकर में जोड़ दिया। अब उसके लिए हमें क्या करना है, मान लीजिए यहाँ मैंने इसके आउट ब्रेकर के आउटपुट से मैंने ले लिया ये प्लस वाला वायर रूम नंबर टू में लगाने के लिए। अब रूम नंबर टू में लगाने के लिए फटाफट से उसको करता हूँ बाकी सीरीज में। ये हो गया फटाफट सीरीज में, ठीक है। अब जो मैंने सीरीज किया, अभी जो मैंने सीरीज किया तो देखिए इसमें भी सीरीज किया सेम टू सेम छः बैटरी का, और ये भी हो गया कितना, बहत्तर वोल्ट हो गया। इसका पावर जो है डेढ़ सौ है तो वो पावर वही रहेगा, पावर वही रहेगा, लेकिन वोल्टेज बढ़ जाएगा। सीरीज होने की वजह से वोल्टेज बढ़ जाएगा, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो यहाँ से माइनस वाला पॉइंट ले जाता हूँ और ये दे दिया मैंने कहाँ पे, ब्रेकर के आउटपुट में, ब्रेकर के आउटपुट में दे दिया, इसको बना दिया क्या, माइनस पॉइंट, ठीक है। अब सेम टू सेम ऐसे इसमें करना है, सेम टू सेम ऐसे हमको इसमें भी करना है। इसमें मान लीजिए वहाँ से मैं नहीं ले पाऊँगा तो मैं यहाँ से इसको इसको मैं यहाँ से ले लेता हूँ, बाकी को कट करता हूँ फटाफट सीरीज में। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब यहाँ से क्या मिल जाएगा हमको, माइनस, माइनस बचा है अभी। और जब मेरा बच गया ये माइनस, इस माइनस को इस माइनस को उठा के इसमें दे दिया बैटरी में, बैटरी के जो सिरा खाली था माइनस वाला उसमें दे दिया। ये भी हो गया सब सीरीज में, ये भी हो गया सीरीज में, ये भी हो गया सीरीज में। तो अब अब देखिए अब इसका क्या चीज़ बढ़ा, अब ध्यान दीजिए क्या चीज़ बढ़ा। डेढ़ सौ एच की एक बैटरी है बारह वोल्ट की, जब मैंने सीरीज किया तो बारह गुणे सिक्स कितना हो गया, बहत्तर वोल्ट हो गया।
बारह गुणे सिक्स बहत्तर वोल्ट हो गया। ठीक है, बहत्तर वोल्ट हो गया। बहत्तर वोल्ट का यू पी एस लगा है यहाँ पे, बहत्तर वोल्ट हो गया। लेकिन ये कितना हो गया आपका, डेढ़ सौ डेढ़ सौ ए एच की एक बैटरी है, डेढ़ सौ ए एच की एक बैटरी है, तो इसमें वोल्टेज तो नहीं बढ़ा, लेकिन इस बैटरी को इसको बाद में ब्रेकर के थ्रू इसको बाद में ब्रेकर के थ्रू कॉमन कर दिया, तीनों बैंक को कॉमन कर दिया। और जब तीनों बैंक को कॉमन करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ गुणे एक दो तीन, कितना हो जाएगा, साढ़े चार सौ। डेढ़ सौ डेढ़ सौ गुणे तीन तो हो गया कितना, साढ़े चार सौ ए एच, साढ़े चार सौ एस ए एच बहत्तर वोल्ट, साढ़े चार सौ ए एच बहत्तर वोल्ट हो गया। ठीक है, अब इसमें इसका प्लस पॉइंट ये है कि अगर इस रूम में कोई ख़राबी होती है, इस बैंक के एरिया में कोई ख़राबी होती है, तो हम यहाँ से ब्रेकर को ऑफ कर सकते हैं। और ध्यान देने की बात ये है कि ब्रेकर को कभी भी रूम के अंदर ना लगाएं। अगर ब्रेकर को रूम के अंदर नहीं लगाएंगे तो क्या होगा कि कभी भी रूम हीट होगा, रूम में कोई बैटरी ब्लास्ट करेगी, कुछ भी होगा, तो हम बाहर से ही बैटरी को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। अगर हम डिस्कनेक्ट कर देंगे अगर हम डिस्कनेक्ट कर देंगे तो बाकी बैटरियां बची रहेंगी, बाकी बैटरियों पे असर नहीं जाएगा, बाकी बैटरियों पे असर नहीं जाएगा। ठीक है, अगर हमें बनाना भी है, किसी भी बैटरी को चेक करना है, तो इसको हम ऑफ करके चेक कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। अब मान लीजिए ये हो गया इसका कनेक्शन। अब अब मान लीजिए कि रूम हीट हो गया या एसी लगा है, एयर कंडीशनर लगा है, वो एयर कंडीशनर ख़राब हो गया और किसी ने ध्यान नहीं दिया, एयर कंडीशनर ख़राब हो गया और किसी ने ध्यान नहीं दिया, तो उस टाइम क्या होगा, रूम पूरा हीट हो जाएगा, बैटरी पूरी हीट हो जाएगी।
तो उसके लिए हमें एक ऐसी डिवाइस की ज़रूरत है जो टेम्परेचर को सेंस करे और आगे कमांड भेज दे, जो टेम्परेचर को सेंस करे और आगे कमांड भेज दे। तो वो कैसे होगा वो देखिए। उसके लिए हमें लगाना पड़ेगा क्या, उसके लिए हमें लगाना पड़ेगा दो चीज़ें। एक तो हो गया नो बोल्ट कॉइल। ये नो बोल्ट कॉइल इसीलिए है कि जब भी हमें ब्रेकर को बिना मेरे टच किए, बिना किसी के टच किए ब्रेकर को ऑफ कराना है, या थर्मोस्टेट के थ्रू ऑटो में ऑफ कराना है, या जो है इसको टाइमर के थ्रू ऑफ कराना है, तो उसके लिए हमें नो बोल्ट कॉइल लगाना पड़ेगा ब्रेकर में। और दूसरा चीज़ ये कि इसको ऑफ हो गया, लेकिन अब यहाँ से हमको कैसे कमांड मिलेगा कि ऑफ है या नहीं है, तो उसके लिए हमें लगाना पड़ेगा क्या, एनो कॉन्टैक्ट। उसी ब्रेकर में अगर एनो कॉन्टैक्ट लगा देंगे तीनों ब्रेकर में, तो हमको ये पता चलेगा कि कौन सा ब्रेकर ऑफ है। उसके थ्रू हम लैंप को ऑन कर सकते हैं, एनो एनो कॉन्टैक्ट के थ्रू हम लैंप को ऑन कर सकते हैं, पी एल सी में कमांड ले सकते हैं, या या हूटर को ऑन कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को हम ऑन कर सकते हैं नॉर्मली लोड। ठीक है, ये हो गया। अब बात करते हैं कि थर्मोस्टेट लगाना कैसे है या थर्मोस्टेट लगता कैसे है। तो थर्मोस्टेट के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, हम यहाँ पर एक बना देता हूँ अभी एक एम सी बी। ये थर्मोस्टेट लगाना है सब सिंगल फेज पे। हम थर्मोस्टेट भी लगा सकते हैं या टेम्परेचर कंट्रोलर भी लगा सकते हैं, वो अपने ऊपर होता है। ठीक है, तो मेरे पास अभी थर्मोस्टेट है तो मैं थर्मोस्टेट ले लिया, तीन तीन रूम का अलग अलग। ठीक है, अब यहाँ मैं बनाता हूँ एक स्विच। अब मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक स्विच। मैंने ये स्विच बना दिया। ये स्विच ऐसा है कि ये थर्मोस्टेट को हमें कौन सी सप्लाई देनी है, वो सप्लाई ए सी देनी है। अगर आपके पास डी सी है तो डी सी भी दे सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। तो हमें यहाँ पे मैं देता हूँ डी सी। तो यहाँ पे हो गया क्या, यहाँ पर जो है निकल जाएगा मेरा, चाहे प्लस मानिए, चाहे प्लस वायर मानिए या फिर एसी की लाइन मानिए, मैं इसको एसी की लाइन मान लेता हूँ। ठीक है, अभी जैसे ऑन किया, अभी जैसे ऑन किया तो सबसे पहले सप्लाई कहाँ आएगी, थर्मोस्टेट के कॉमन में, और ये सप्लाई कहाँ जाएगी, ये जाएगी आपका सीधा कहाँ, ये जाएगी, एक टाइमर लगाना है ताकि कभी भी थर्मोस्टेट अगर अचानक ऑन हो जाए तो डायरेक्ट ब्रेकर ऑफ ना हो। वो जब भी थर्मोस्टेट कभी भी ऑन हो जाए डायरेक्ट, या कोई उसको छेड़ दे तो डायरेक्ट ब्रेकर ऑफ ना हो किसी भी रूम का, तो उसके लिए हमें लगाना पड़ेगा एक टाइमर, ताकि दो चार सेकेंड या या एक सेकेंड तक के लिए वो टाइमर ऑन रहे, उसके बाद वो ऑफ हो जाए। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या किया, मैंने दे दिया टाइमर के एक फेस को, मैंने टाइमर टाइमर के जो है जो कॉमन था उस पर दे दिया इसी फेस को, और इसी फेस को ले जाके कहाँ दे दिया, स्विच में दे दिया। अब देखिए स्विच में दे दिया और यहाँ भी दे दिया। अब यहाँ पर हमको क्या लेना है, यहाँ से यहाँ से हमें लेना है एनओ, यहाँ से हमें लेना है एनओ पॉइंट। तो ये है आपका तीनों रूम का, ये आपका तीनों रूम का एनओ पॉइंट हो गया। ठीक है, अब उसी एनओ से, अब उसी एनओ पॉइंट से टाइमर को ऑन कराना है ताकि टाइमर कुछ देर तक ऑन रहे, उसके बाद टाइमर ऑफ हो जाए। कुछ देर तक टाइमर ऑन रहे, उसके बाद टाइमर ऑफ हो जाए। और इसी एनओ पॉइंट से और इसी एनओ पॉइंट से हमें कहाँ देना है, एक एलईडी लाइट अगर लगा सकते हैं तो लगा लगा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। एलईडी लाइट हो गया, होटर हो गया, कुछ भी हो गया, उसको भी लगा सकते हैं। तो मैंने ये दे दिया। ठीक है, अब इन दोनों का कॉमन, इन दोनों का जो कॉमन है वो आ जाएगा आपका न्यूट्रल, वो आ जाएगा आपका कहाँ, न्यूट्रल। इसको मैं ऊपर से मिटा देता हूँ तो क्या आ गया, वो आ गया आपका न्यूट्रल हो गया। ठीक है, ये न्यूट्रल आपका डायरेक्ट हो गया, ये हो गया। जब भी थर्मोस्टेट ऑन होगा तो सबसे पहले ये टाइमर ऑन होगा और टाइमर ऑन होने के बाद कुछ सेकंड के बाद फिर यहाँ से हमें क्या मिलेगा, यहाँ से जो आउटपुट मिलेगा, यहाँ से जो हमें इसका आउटपुट मिलेगा वो आउटपुट से डायरेक्ट वो आउटपुट से डायरेक्ट हम किसी भी ब्रेकर को ऑन ऑफ करा सकते हैं। ठीक है, वो किसी भी ब्रेकर को हम ऑफ करा सकते हैं। तो मैं मान लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ एक ब्रेकर, ये है मेरा, पहले यही ले लेता हूँ, ये हो गया। ठीक है, अब अगर मैं चाहूँ तो अलग अलग टाइमर लगा के अलग अलग ब्रेकर पे ले सकता हूँ, या फिर ठीक है, अभी मैंने इन दोनों ब्रेकर के कॉइल पर नहीं दिया, इन दोनों ब्रेकर के कॉइल पर मैंने सप्लाई नहीं दिया, तो जो यहाँ पे हमको नि, निकला कहाँ है, यहाँ पे न्यूट्रल निकल गया, तो यहाँ से भी न्यूट्रल हो जाएगा। या तो हम डीसी अगर कॉइल लगा रहेंगे तो यहाँ से हमें उसका जो लगाएंगे, जो सप्लाई हमें देंगे वही सप्लाई हम डीसी यूज कर सकते हैं, डीसी लगा सकते हैं, नहीं तो एसी भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मान लीजिए एल और एन हो गया, कॉइल का एक वायर में एल आ गया ये टाइमर के थ्रू, और जो कॉइल का दूसरा वायर बच गया वो बच गया एन। ठीक है, अब इससे मैंने आपको बता दिया क्या फ़ायदा होने वाला है। इससे ये फ़ायदा होगा कि किसी भी रूम में अगर बैटरी हीट हो रही है या एसी ख़राब हो रहा है या अपने पास मैन पावर कम है, और पूरी जब अपने पास मैन पावर कम है और सब चीज़ को मेंटेन करके रखना है, वोल्टेज भी चेक करना है, इसका जो है टेम्परेचर भी चेक करना है, हर चीज़ चेक करना है और सब ऑटो में रखना है, तो अपने पास सिर्फ दो ही विकल्प हैं, या तो थर्मोस्टेट लगाइए या तो टेम्परेचर कंट्रोलर लगाइए अलग अलग रूम में, तब जाके वो सही होगा।
I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।